वो सारे बायोजिकल वोटर्स जिन्होंने आकर नॉन बायोजिकल को एक सबग सिखाया है उसे ये कुछ सबग सीखेंगे उत्तर प्रदेश से लेकर महराष्टरा तक आयोध्या से लेकर नाशिक तक भारतिय जनता पार्टी को हराया है शिंदल सरकार ने समझा होगा कि जो byologically bond होते हैं वो महिंगाई से जूज रहे हैं जो byologically bond होते हैं वो नीड की पेपर लीक हो रहे हैं और करीब 81 पेपर लीक हुए हैं इतने सालों में उसके उपर उनको दर्थ होता है ये बाइलोजिकली बाउन जो हैं, वो बेरोजगारी से परेशान हैं, ये बाइलोजिकली बाउन जो हैं, वो महिलाएं, महिलाएं जो सम्मान धूनती हैं, उमीद करती हैं, कि सम्मान उनको दिया जाएगा, और नॉन बाइलोजिकल जो कहते हैं अपने आपको, उनको एक पर् करेंगी कि आप या हंकार से चलते रहे हैं ऐसे अभी भाष्रन उनके भूंसे बुलवाते रहे हैं और आने वाले समय में दो सो चाली से चालीस के लिए आप तैयार रहें आप स्रीमेंती पंधियंका चत्रविर जी स्रिमें के यह च Saltria minutes no it's not going on record there are 105 more than 105 speakers time is located and mentioned here I have to follow the new पंध jsemका प्रेंका जी जी नट आपत्रड इक करते हज्ब सबसे पहले तो मैं आपका अभार व्यक्ष付 कर न चाहंगी कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया, समय कम है और समय मुझे कम दिया गया है तो मैं बस यही कहूंगी, सबसे पहले तो राश्टपती का जो अभिभाशन हुआ वो लोगसभा चुनाव के बाद ये पहला अभिभाशन था तो मैं कहूंगी, जो जनता ने लोगसभा से एक बड़ा संदेश भेजा है वो सर्धानिय है और हमारी प्रजा तंत्र की एक बड़ी जीत दिखाता है सर एक और संदेश ये चुनाव ने भेजा है भगवान श्री राम कौशल्य पुत्र भी माने जाते है भगवान श्री कृष्णा देव की पुत्र भी कहे जाते है वो कौशल्य पुत्र और देव की पुत्र ने मिलकर एक संदेश भेजा है और नॉन बायोजिकल जो कहते हैं अपने आपको उनको एक स्पर्क दिखाया है और ये बताया है कि भगवान का अफ्तार भी अपनी मा के नाम से भगवान माना जाता है तो ये सबक जो सिखाया है मैं सारी देश की जनता को अभार व्यक्त करना चाहूंगी वो सारे बायोजिकल वोटर्स जिन्होंने आकर नॉन बायोजिकल को एक सबक सिखाया है और यही कौशल्य पुत्र और देव की पुत्र ने उत्तर प्रदेश से लेकर महराश्ट्रा तक अयोध्या से लेकर नाशिक तक भारतिय जनता पार्टी को हराया है तो मैं उन सभी लोगों का अभार व्यक्त करना चाहूंगी एक और चीज इस इलेक्शन ने हमें संदेश दिया है देश की जनता को दिया है कि जो अहंकार से चलेगा उसको अहंकार ही खतम करेगा और यह जनता का अहंकार था जनता का मत था जिन्होंने आज विपक्ष को भी मजबूती से अपने बात रखने का मौका दिया है पर अभी भाशन में सरय कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि केंदर सरकार ने किसी तरीके की सबक सीखी है केंदर सरकार ने ये समझा होगा कि जो BIOGICALLY BOND होते हैं वो महंगाई से जूज रहे हैं जो BIOGICALLY BOND होते हैं वो NEED की जो PEPER LEAGUE हो रहे हैं करीब 41ruktur लीक हुए हैं इतने सालों में, उसके उपर उनको दर्द होता है। यह biologically bond जो हैं वो बेरोजगारी से परेशान हैं। यह biologically bond जो हैं वो महिलाएं। महिलाएं जो सम्मान धूंड़ती हैं, उमीद करती हैं के सम्मान उनको दिया जाएगा। यह जो बाइलोजिकली बॉन हैं, युवा हैं हमारे, वो अगनीवीर, जैसी जो पॉलिसी लाई जाती हैं, उससे जूज रहे हैं, उसका शिकार हैं, जो बाइलोजिकली बॉन हमारे किसान हैं, वो भी तरस्त हैं, पर उनके अभिभाशन में कुछ भी ऐसा नहीं दिया गया, क करकार की तरफ से जो दिखाता है कि कोस करेक्शन होने वाला है तो मैं तो बस यहीं कहूंगी सर बस रैप अपी कर यूँ मैं जादा समय आपका नहीं लूगी कॉन मैं बस यहीं कहूंगी कि आप यह हंकार से चलते रहिए ऐसे अभिभाशन उनके भूसे बुलवाते रहिए औ आने वाले समय में 240-40 के लिए आप तयार रहिए जै महराश्ट्र जै हिंसा